हेलो दोस्तों, आज जो एसे हम आपके सामने लेकर आए हैं ये है On Violence, हिंसा पर ये एसे है और इस एसे के रचनाकार हैं J. Krishnamurti. काफ़ी प्रसिद्ध रचनाकार हुए हैं ये और इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बड़ा योगदान दिया है। और इस रचना में राइटर का कहना है कि संसार में जो हिंसा है वो बहुत ही बढ़ गई है और चिंता का विषय है और हमें ज़रूरत है कि इसके समाधान के लिए हमें एक नई संस्कृति जिसमें मतलब प्यार हो, दया हो, धैर्य हो और उदारता हो, इसको अमन में लाना होगा, इसको व्यवहारिकता में लाना होगा, इसका उपयोग करना होगा। और जो शिक्षा है ये एक बहुत बड़ा योगदान दे सकती है हिंसा को मिटाने में, क्योंकि अगर लोग पढ़े लिखे होंगे, समझदार होंगे तो Violence जो है, जो हिंसा जो है वो कम होगी। इस एसे को हमने दो भागों में बांटा है। ये एसे का पहला पार्ट है, तो चलिए शुरू करते हैं On Violence का पहला part. There is a great deal of violence in the world. संसार में ग्रेट डील, बहुत बड़ी मात्रा में हिंसा है। There is physical violence and also inward violence, मतलब जो आंतरिक है, जो दिखती नहीं है लेकिन मन में होती है। Physical violence is to kill another, to hurt other people consciously, deliberately or without thought, to say cruel things full of antagonism and hate, and inwardly inside the skin to dislike people, to hate people, to criticize people. तो राइटर का कहना है कि दो तरह की हिंसा होती है, एक जो मतलब दिखती है सबको और इसका उद्देश्य होता है लोगों को मारना, लोगों को चोट पहुंचाना, कॉन्शियसली, सचेतन मन से, आप जानते हो कि आप क्या कर रहे हो, डेलिबरेटली, निश्चित रूप से, मतलब कि आपने मन में ठान ली होती है कि मैंने किसी को परेशान करना है, मैंने किसी को मारना है या मैंने किसी को चोट पहुंचानी है, और विदाउट थॉट। और कई बार क्या होता है, निश्चित ना होकर बिना किसी सोच के क्रूर चीज़ें जो हैं वो कही जाती हैं लोगों के लिए, और उसमें जो चीज़ कही जाती है उसमें बहुत शत्रुता होती है, एंटागोनिज्म, और घृणा होती है, हेट। और जो इनवर्डली है, आंतरिक जो हिंसा है, जो कि हमारे चमड़ी के नीचे होती है, मतलब ये दिखाई नहीं देती है, लेकिन इसके गुण क्या होते हैं कि हम लोगों को नापसंद करते हैं, हम लोगों से घृणा करते हैं और हम उनकी आलोचना करते हैं, criticise. Inwardly we are always quarrelling, battling, not only with others but with ourselves. और जो आंतरिक रूप से क्या होता है कि हम हमेशा खुद से लड़ाई कर रहे होते हैं, खुद से झगड़ा कर रहे होते हैं, quarrelling, battling. We want people to change, we want to force them to our way of thinking. और हम क्या करते हैं कि हम चाहते हैं कि लोग हमारे जैसे हों, हमारी तरह आचरण करें, व्यवहार करें और जो हम कहते हैं वो उस तरीके से सोचें। मतलब हमारी सोच जो है उसी सोच की दूसरे लोगों की भी सोच हो। तो ये आपने कई बार देखा होगा, जब बहस करते हैं लोग तो उनके बहस का जो आर्ग्यूमेंट का मेन थीम ये होता है कि वो जो कह रहे हैं वो बात ठीक है और जो दूसरा कह रहा है वो बात ठीक नहीं है, और इसी तरह से बहस बढ़ती जाती है। In the world we grow up, we see a great deal of violence at all sorts of human existence. इस संसार में जब हम बड़े होते हैं तो हम बहुत सारी हिंसा देखते हैं और मनुष्य के अस्तित्व का जहाँ जहाँ पर भी बसेरा है वहाँ पे आपको हिंसा देखनी पड़ती है। ह्यूमन एग्जिस्टेंस। द अल्टीमेट मतलब जो सर्वाधिक violence is war, the killing for ideas, for so called religious principles, for nationalities, for killing to preserve a little piece of land. हिंसा का सबसे बड़ा रूप है युद्ध। इससे विचारों को मारा जाता है और ये इसलिए किया जाता है कि जो धार्मिक नियम है उसके लिए लड़ा जाए, नेशनलिटीज राष्ट्रीयता के लिए लड़ा जाए, और या एक छोटी सी ज़मीन का टुकड़ा होता है उसके लिए युद्ध किया जाता है। तो ये देख सकते हैं आप कितनी सही बात की है राइटर ने यहाँ पे, और ये चीज़ें आज भी मौजूद हैं। देश के आंतरिक उसमें भी कई प्रकार के ये जो क्लेश हैं, ये धार्मिक क्लेश हैं, राष्ट्रीयता के क्लेश हैं, उसके बाद में दो राष्ट्रों के बीच में एक छोटी सी ज़मीन के लिए युद्ध होता है, और अतीत में काफ़ी बड़े युद्ध हो चुके हैं, पहला विश्व युद्ध, दूसरा विश्व युद्ध, और उसके बाद और भी काफ़ी एग्जाम्पल्स हैं जो कि कहीं ना कहीं पे युद्ध के रूप में आते रहते हैं। To do that man will kill, destroy, maim and also be killed himself. अब ये जो चीज़ें हैं जिसके लिए युद्ध लड़ा जाता है, इसके लिए आदमी क्या करता है कि वो मारता है, नष्ट करता है, मेम मतलब अपाहिज बनाता है और खुद भी मरता है। तो युद्ध में क्या होता है, हर तरफ क्षति होती है। There is enormous violence in the world, the rich wanting to keep people poor and the poor wanting to get rich and in the process hating the rich. इस संसार में बहुत ही हिंसा है। जो अमीर हैं वो चाहते हैं कि जो गरीब है वो गरीब ही रहे, और गरीब चाहते हैं कि वो अमीरों जैसे अमीर हो जाएं, और इस प्रक्रिया में, प्रोसेस में क्या होता है, वो अमीरों से घृणा करने लगते हैं। And you being caught in society are also going to contribute to this. और जो आप हो, मतलब अब लेखक जो है रीडर से मुखातिब हो रहा है, संबोधित कर रहे हैं कि आप जब समाज में रहते हो तो कहीं ना कहीं रूप से आप भी इसमें योगदान देते हो। मतलब ये जो चीज़ें होती हैं हमारे आसपास, इसमें कहीं ना कहीं आपकी भी पृष्ठभूमि बन जाती है, contribute. There is violence between husband, wife and children. अब Violence सिर्फ बाहर ही नहीं रहती, सोसाइटी में नहीं रहती है, घरों के अंदर भी आ जाती है। इसमें मियाँ बीवी और बच्चे जो होते हैं उनके बीच में हिंसा होती है। There is violence, antagonism, hate, cruelty, ugly criticism, anger, all this is inherent in man, inherent in each human being. अब ये जो हिंसा है, एंटागोनिज्म मतलब पसंद ना करना, शत्रुता, ये जो घृणा है, क्रूरता है, क्रूएल्टी, और अगली क्रिटिसिज्म जो मतलब आप बहुत ही नीचा गिर के किसी की आलोचना करते हो, और ये जो गुस्सा है ये आदमी में बसी हुई है, इनहेरेंट, इसको अलग नहीं किया जा सकता। और ये जो अलग न करने वाली चीज़ है ये हर व्यक्ति के अंदर है, each human being, it is inherent in you, ये आप में भी अलग न कर सकने वाली अवस्था में है। And education is supposed to help you to go beyond all that, not merely to pass an examination and get a job. और ये जो शिक्षा है इसका उद्देश्य ये है कि ये आपको इन चीज़ों से दूर ले जाए। और शिक्षा का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप एक जो परीक्षाएं पास कर लें और आपको नौकरी मिल जाए। You have to be educated so that you become a really beautiful, healthy, sane, rational human being, not a brutal man with a very clever brain who can argue and defend his brutality. आपको शिक्षित इसलिए होना चाहिए ताकि आप सुंदर बन सको, स्वस्थ बन सको, सेन समझदार बन सको, रैशनल जिसकी बातों में लॉजिक हो, ना कि एक ब्रूटल जो मतलब कठोर होता है, जो हिंसा करने वाला व्यक्ति होता है, ऐसे आदमी बनो जिसके पास बहुत चालाक दिमाग तो हो और उस चालाक दिमाग के साथ वो जो उसकी क्रूरता है उसका बचाव कर सके। तो यहाँ राइटर के कहने का मतलब ये है कि शिक्षा का उद्देश्य सिर्फ ये नहीं है कि आप एग्ज़ाम पास कर लो, जॉब हो जाए आपकी, लेकिन इसका सही जो लक्ष्य है वो ये है कि आप एक अच्छे आदमी बनो, आप एक संयमित आदमी बनो, ना कि एक ऐसा आदमी जिसके पास दिमाग तो बहुत हो लेकिन वो दिमाग जो है वो क्रूरता में लगाए और उसका बचाव कर सके। You are going to face all this violence as you grow up. और जैसे जैसे आप बड़े होते हो तो ये जितनी भी हिंसा की चीज़ें हैं इससे आपका पाला पड़ता है। जब आप बड़े हो रहे होते हो, you will forget all that you have heard here and will be caught in the stream of society. और आपने यहाँ जो भी सुना आप वो भूल जाओगे। और स्ट्रीम ऑफ सोसाइटी का मतलब जिस हिसाब से सोसाइटी आगे बढ़ती है, मतलब आप देखोगे कि लोग कैसे अपने रसूख के पीछे भागते हैं, अपनी शान शौकत के पीछे भागते हैं, और जो सोसाइटी मतलब सौ आदमी जो चीज़ें कर रहे होते हैं वो अकेला आदमी या दो तीन आदमी जो और भी हैं वो भी उसी तरीके का व्यवहार करने लगते हैं, मतलब उनकी भी नीति उसी तरीके की हो जाती है। वो इतना नहीं सोचते कि ये जो चीज़ें हम कर रहे हैं ये सही कर रहे हैं, लेकिन वो इसलिए करते हैं क्योंकि जो बाकी के लोग हैं वो भी उसी तरीके का बिहेवियर कर रहे होते हैं। You will become like the rest of the cruel, hard, bitter, angry, violent world and you will not help to bring about a new society, a new world. तो लेखक कहते हैं जब आप इस तरीके की नीति फॉलो करोगे, मतलब आपने ये नहीं देखना कि ठीक क्या है गलत क्या है, आप वही कर रहे हो जो सोसाइटी कर रही है, तो आप भी उन्हीं की तरह बन जाओगे जो निरंकुश हैं, क्रूर हैं, सख्त हैं, अंदर से जले भुने हुए हैं, गुस्सा है जिसमें, हिंसा है जिसमें, और एक नई तरीके का जो संसार होना चाहिए उसको आगे लाने में आपकी कोई मदद नहीं होगी। मतलब अगर सब एक ही तरीके का, जिस तरीके से हम लोग रहते हैं, इनवर्ड हमारी जो Violence है, अगर हम उसी ढांचे में आगे बढ़ते गए तो एक जो नया समाज होना चाहिए जिसमें कि सब एक दूसरे की मदद कर सकें, हिंसा को त्याग सकें, ऐसे समाज के निर्माण में आपकी भूमिका नहीं होगी। But a new world is necessary, लेकिन ये जो नया संसार है ये ज़रूरत है। A new culture is necessary, एक ही जो नई संस्कृति है ये आवश्यक है। The old culture is dead, buried, burnt, exploded, vaporised. और ये जो पुरानी जो संस्कृति है वो मर चुकी है, उसे दफन कर दिया गया है, बरीड, बर्न्ट उसे जला दिया गया है, एक्सप्लोडेड उसे उड़ा दिया गया है, वेपराइज वो भाप बन के उड़ चुकी है, वो जा चुकी है। You have to create a new culture, आपको एक नई संस्कृति बनानी है। A new culture cannot be based on violence, और ये जो नई संस्कृति है ये हिंसा पे आधारित नहीं हो सकती। The new culture depends on you because the older generation has built a society based on violence, based on aggressiveness, and it is this that has caused all the confusion, all the misery. और ये जो आप हो, ये जो युवा शक्ति है, जो आप नए लोग हो, ये नई संस्कृति आप पे निर्भर करती है कि आ, आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। क्योंकि जो ये पुरानी पीढ़ी थी इसने जो समाज को बनाया वो हिंसा पे, आक्रामकता को बढ़ावा दिया उसने, और इसके कारण क्या हुआ कि कंफ्यूजन की उत्पत्ति हुई, और उसी के कारण ये जो मिजरी है, मतलब इतनी, जितनी भी ये, ये दुख दर्द फैला हुआ है, ये उसी के कारण है। The older generation have produce this world and you have to change it. तो जो पुरानी पीढ़ी थी उसने इसको बनाया है और ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप इसे बदलो। You cannot just sit back and say I will follow the rest of the people and seek success and position. आप ये नहीं कह सकते कि मैं जो हूँ दूसरे लोगों की तरह मैं भी सफलता की प्राप्ति के लिए ही मर मिटूंगा या उसी के पीछे भागूंगा। If you do, your children are going to suffer. अगर आप भी वैसा करते हो तो आपकी जो संतति होगी, आपके जो बच्चे होंगे, उनको दुख होगा, मतलब उनको परेशानियां होंगी। You may have a good time but your children are going to pay for it. आप शायद अच्छा समय व्यतीत करें, आपके पास धन हो, दौलत हो, लेकिन आपके जो बच्चे होंगे उन्हें इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। So you have to take all that into account, the outward cruelty of man to man in the name of God, in the name of religion, in the name of self-importance, in the name of the security of the family. तो ये जितनी भी चीज़ें हैं आपको इसको ध्यान में लेना होगा। और ये चीज़ें हैं जो हमारे बाहर जो क्रूरता एक आदमी दूसरे आदमी के साथ करता है भगवान के नाम पर, धर्म के नाम पर, अपनी साख और रसूख के नाम पर, सेल्फ इम्पोर्टेंस, और अपने परिवार के नाम पर, तो ये जो चीज़ें हैं ये अच्छी चीज़ें नहीं हैं, इसका आपको ध्यान रखना होगा। You will have to consider the outward cruelty and violence and the inward violence which you do not yet know. आपको जो है इन बाहर में घटित हो रही क्रूरता और हिंसा का ध्यान रखना होगा, क्योंकि जो अंदर की हिंसा है वो शायद आपको अभी नहीं मालूम। तो लेखक एक नई पीढ़ी से मुखातिब हैं, वो कहते हैं बाहर तो आपने हिंसा बहुत देखी होगी, लेकिन जो अंदर जो हिंसा है, और ये हिंसा तब बढ़ती जाती है जैसे जैसे आप बड़े होते जाते हो, आप जैसे जैसे आप, आपकी उम्र बढ़ती जाती है, तो ये जो बिटरनेस है, मतलब जो अंदर जो मनमुटाव चलता रहता, अंदर जो युद्ध चलता रहता मन के अंदर आपके, ये चीज़ें शायद आप अभी नहीं जानते, लेकिन धीरे धीरे वो आपको मालूम होगी। तो दोस्तों ये था इस रचना का पहला पार्ट। आशा करता हूँ आपको पसंद आया हो। अपने विचार, अपने कमेंट्स हमें ज़रूर दें और जल्द ही एक नई रचना के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तो तब तक के लिए गुड बाय।